चलो दोस्तो एक बार फिट से सौगत है आप सब का मेरी YouTube चैनल लीडर्शिप्टी में दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ELC में जिसे हम बोलते हैं दोस्तो Earth Leakage Circuit Breaker दोस्तो अर्थ लिकेज सर्किट ब्रेकर ऑविसली आपके इंडस्ट्री में जरूर यूज होता हूँ अब मैं आपको एक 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 इग्जामपल देता हूँ कि अर्थ लिकेज सर्किट ब्रेकर है क्या दोस्तो एक एक सेफ्टी डिवाइस है जहां पर कोई वेल्डिंग मशीन हो और अगर उसमें कोई भी टेकनिकल फॉल्ड आता है अगर कोई भी उसमें इलेक्ट्रिकल एनरजाईज लीकेज होता है तो यहां पर इलसी बी का काम है उसे डिटेक्ट करना सेफ्टी डिवाइस है ठीक है तो इंस्टॉलेशन के टाइम में हमें यहां पर इलसी बी लगाना व्युप कि अगर वहां पर यह पॉइंट जरूर मेंशन कियोगा कि कनेक्शन शुड़ बी प्रॉपर लीन अर्थ निकेट सब्सक्राइब मतला ELCB के थू कनेक्शन होना चाहिए उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूँ अर्थ लीकेज होता है तो वो डिवाइश ट्रिप कर जाती है उसको इंस्ट्रक्शन मिल जाता है और वो ट्रिप हो जाती है उसके अंदर एक ट्रिपिंग डिवाइश होता है ठीक है कभी अकर मैं प्रेक्टिकल करूँ बात तो आपको में वीडियो जरूर शोग करूँगा कैसे वो त्रिप करता है उसमें कि स्प्रिंग होता है यह सीबी के अंदर और वहां से जैसी को भी आली के जाता हूं बटने आप प्रेश हो जाती है अब दोस्तों बात आती है कि आप कैसे पता करोगे कि ELCB वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है अगर आप इंडस्ट्री में ह अगर आपने फ्रेशर जॉइन किया है या फिर एक्सपीरियन्स हो तो आपके पास मल्टिपल से रिजन है ELCB को चेक करने का एक तो दोस्तों आप ELCB को मैनुएली चेक कर सकते हो वो कैसे चेक करोगे सपोस्ट एट ELCB के ऊपर एक बटन होता है उस बटन को प्रेश करोग तो आपका ELCB ट्रिप हो जाएगा सेकेंड क्या होता है कि ट्रिपिंग के लिए हम एक कनेक्शन क्रिएट करते हैं सपोस्ट नैट कि मैने एक बल्ब का होल्डल लिया हुआ है ELCB कनेक्शन लगा हुआ है जैसे ही मैं कोई अगर लीकेज करता हूं अर्थ ठीक है जैसे ही मै मैंने अर्थ लीकेज किया है तो वो ELCB ट्रिप हो जा रहागा ELCB ट्रिप हो गया समझ जाओ कि ELCB वर्किंग कंडिशन में अगर ट्रिप नहीं हुआ तो समझ जाना वो डैमेज उसको इमेडियेट रिप्लेस करना है ऐसा ही थोड़ा आगे बात करते दोस्तों यह रहा ELC अब दोस्तों बात आती है कि ELCB के अंदर जो फंक्शनल्टी होती है मैंने बता है कि इसका डिपी डिवाइस होता है रिले होता है जैसे आपका कनेक्शन होता है ठीक आपने यह से दे दिया यह फोर पूल है फोर पूल मतलब आर वाइब ब्लैक आपको पता हूं अच्छी है थे तुक में बिक यह आपको 14 रोइब अगर उपर अगर आपने इसको प्रेस किया लिए event को डिवाइब कोई होओं कोई कोई या यह प氣ल घ्लिंर है या पिसको य्ूस किया गहा इंडेस्ट्री में ऐसा ही होता है, एक आपको live example देता हूँ, एक ELCB से, दो welding machine से ज़्यादा connection नहीं होना चाहिए, लेकिन मैं जहां पे था, उस construction site में, एक ELCB से चार welding machine का connection था, तो बंदा आता था, और इस, जैसे ही overload होता है, तो ये trip हो जाता था, उसके बाद worker आया, वो worker आया, उसको उठा दिया, फिर चलने लगी welding machine, ऐसे करते करते, एक time period ऐसा आया, कि उसने जैसे इसको उठाया, इस button को, hole को, तो ऐसे ये ELCB फट गिया, blast हो गया, दोस्तों, और जैसे blast हुआ, तो उस worker का पूरा phase जल गया, ठीक है, तो ये coincident हुआ था, मेरे work site पे, so just I I am going to share video, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, इसका आपको इस बात पता होना चाहिए, इसका ELCB का, आपने वर्ट सुने, 30 milliampire, आपने को, tripping point, 30 milliampire, कैसे हो, कैसे detect करोगे, एक तो दोस्तों, आपको समझदा हो, 30 milliampire, यह हमारा rated trip, जो से आपका leakage होता है, यह आपका rated, क्य 30 milliampire, इसका rated tripping point है, जब मैंने industry में इसकी testing की, एक पर, ओसाज आप जाओगे, तो 24 milliampire, पहुंचते ही, यह trip हो जाएगा, अगर trip हो जाएगा, अगर trip हो जा रहा है, समझो, it is good, अगर नो के condition, इंसान के body को, ना, सौक लगने में जादा टाइम नहीं लगता, ठीक है, 30 milliamp आपका जो rated tripping leakage current होता है, ELCB का, जैसे आपने कोई test किया, ठीक है, जैसे आपने trip किया उसको, पर्टीकुलरी आर्थ leakage करेंगे, तो 24 के approximately trip हो जाएगा, ठीक है, तो इस point में याद रखना है, interview में ज़रूर question करता है, कि what is the tripping point of the ELCB, तो question में यहाँ पे confuse मत हो ना, recently question make sure 30 billion appear, अब यहाँ पे आपको यह confirm करना होगा कि ELCB आसा नहीं है, कि आपका three face, single face और three face का भी योज़ता है, industry में काम कर रहे है, single face not allowed, ठीक है, इस बात को याद रखना है, अब घरों में आप यूज़ कर रहे हो, single face supply, single face का भी यूज़ता है, industry में three face का भी यूज़ता हो हुआ, आपको electrical, जितना भी ELCB हो गया, इस से दूर रखना है, उसके बाद आपको never, कभी यूज़ नहीं करना, क्या, cords plug around the water, suppose that, पानी के आज पास आपको welding boot है, वहाँ पे आप यूज़ कर रहे है, ठीक है, unplugged, cable, तो वहाँ पे chances है, accident, short circuit होने का, ठीक है, कभी भी पूल म निगालो, कहां से, किस चीज़ से, cord से, cord आपको मैं बता हूँ, तो अगर आप देखे होगे, electrical boot के अंदर, तो आपको multiples cord मिलेंगी, socket, ठीक है, ऐसी मैं बात करूँ, always आपको, कहां से दूर रहे है, sub station, अगर आपने sub station देखा हो, या power line देखा हो, thermal industry के अंदर, ठीक है, सार कुछ आपको दिखता होगा, power station के अंदर, आप नहीं जा सकते है, वहां से दूर रहो, high energized line होती है, ऐसी आपको चड़ना नहीं है, कभी-कभी क्या होता है, worker, climb कर जाता है, polyelectrical pore के अंदर, कभी आपने videos देखा होगा, youtube के अंदर, की worker, railway, bogey के उपर चड़ या, उपर से high tension line जाती है, उसको उसने attach कर दिया, blast हो गया, तो ऐसी कोई miss happening हमें नहीं करनी है, और यह सब training हमें provide करना है, और कभी भी ऐसा fly kites नहीं करना है, और the power lines support that के आप पतंग उड़ा रहे हैं उसके आस-पास, यह सब चीजे हमारी daily life से depends करती है, और कभी भी आपको ऐसा finger apply नहीं क bulb में holder ऐसे लटक रहा था, और उसमें bulb नहीं लगा हूँ था, तो पहले मैं daily क्या करता था, उस bulb के holder को press किया करता तो अच्छा लगता था, तो एक दिन, evening के समय पे, उस bulb का electrical cable था, वो plug पे लगा हूँ था, और button भी चालू था, bulb नहीं लगा हूँ था, और मैं नीचे खड से मैंने कभी electrical equipment को हाथ भी नहीं लगा है, बहुत लगी था है कि मेरी जान बज़ गए, तो ऐसे coincidence हो जाते हैं, भी से हो जाती है, तो दोस्तों ये वीडियो था, ELCB का, तो make sure कि अभी आप interview के लिए जा रहे हो, आपके worst head मे ELCB use हो रहा है, तो आपको उसके बारे में पता तो दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट टॉपिक के सामदें के लिए बाइबाएं और दुआओं में याद रखना दूस्तों, अल्लाँ आपीश